ओम शांति Puspa's Kitchen में आप सबका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ बंगाली नाश्ते की रेसिपी, ये Luchi और आलू चच्चुरी की। देखिए, एक कढ़ाई बिठाऊँगी, इसमें दो चम्मच रिफाइन ऑयल दूँगी और एक चौथाई चम्मच कलौंजी दे दूँगी। कलौंजी को देने के बाद अब इसमें दो हरी मिर्च दे दूँगी। आप तीखा ज़्यादा खाते हो तो हरी मिर्च की बात मात्रा बढ़ा दीजिए। अब इसमें मैं 400 ग्राम आलू को छोटे छोटे टुकड़ों में काटी हूँ और काट के इसमें दे दी हूँ। अब मैं इसको मिक्स कर लूँगी। मिक्स करके ढक के मीडियम फ्लेम में पाँच मिनट पका लूँगी। पाँच मिनट पकाने के बाद एक बार मिक्स कर लूँगी। देखिए, आलू को ज़रा से भूनना है। अब इसमें मैं हाफ़ चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच नमक दे दूँगी। नमक स्वाद अनुसार देना है। अब अच्छे से मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद इसको ढक के फिर से पकाना है। ऐसे ही आप ये आलू चचरी को पका लेना है। देखिए, अब और पाँच मिनट पकाने के बाद अब मैं इसमें पानी दे दूँगी। 600 सौ एम पानी दे के ढक के इसको आलू गलने तक पका लूँगी। जब तक आलू पक रहा है तब तक मैं मैदे का डो बना लूँगी। मैदे का डो बनाने के लिए एक चम्मच शक्कर और हाफ़ चम्मच नमक दे दूँगी। देने के बाद यहाँ दो चम्मच रिफाइन ऑयल दूँगी। यहाँ मैं 400 ग्राम मैदा इस्तेमाल कर रही हूँ। अब अच्छे से मिक्स कर लूँगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल में नए हो तो subscribe करना ना भूले और बगल में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिए। उससे क्या होगा, मैं जब भी कोई वीडियो डालूँगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। देखिए, अब मैं आटे मैदे का जो डो बना रही हूँ ना, उसमें गुनगुना पानी इस्तेमाल कर रही हूँ। गुनगुना पानी इस्तेमाल करने से पूरी बहुत सॉफ्ट बनता है। मैदे का जो पूरी होता है बहुत सॉफ्ट बनता है। और दूसरे दिन भी बासी खाओगे ना तो उसमें भी बहुत सॉफ्ट रहेगा। अब देखिए, आलू को चेक कर लूँगी। आलू और थोड़ा गलना है, फिर से मैं ढक्कन बंद करके और दो मिनट आलू को पका लूँगी। देखिए, आलू पक गया है, इसमें तो कोई मसाला इस्तेमाल नहीं हुआ है। तब आलू को थोड़ा मैश कर देना है। इससे क्या होगा, सब्जी ज़रा गाढ़ापन आ जाएगा। देखिए, अब ऐसे ही अच्छे से जितना हो सके मैंने सेवन ट्वेंटी फाइव परसेंट आप मैश कर लीजिए। इससे आलू में गाढ़ापन सब्जी में आ जाएगा। देखिए, अब इसमें मैं शक्कर दूँगी, क्योंकि आलू चचरी में ज़रा सी शक्कर पड़ता है। एक चम्मच मैं शक्कर दे रही हूँ। अब अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करके देखिए और थोड़ा आलू को मैं मैश कर लूँगी। मैश करके और इसको और दो मिनट, ज़रा पतला है ना, झोल ज़रा ज़्यादा है, उसे और थोड़ा दो मिनट पकने दूँगी। और इधर मैदे का डो बन गया, छोटा छोटा लोई मैं काट लूँगी।
ऐसे ही पूरी आप बनाइए, सुबह में चट जल्दी बन जाता है। देखिए इधर चचोरी दो मिनट हो गया है। अब मैं अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी। मिक्स करके हरा धनिया दे के ये कंप्लीट हो गया। इसको साइड में रख दूँगी चचोरी को। अब पूरी को मैं बेल लूँगी। देखिए ऐसे ही गोल गोल करके बेल लेना है। अब मैं पूरी को तलूँगी। इधर पहले ही मैं रिफाइन ऑयल को गरम करने दे दी थी। रिफाइन ऑयल को हाई फ्लेम में आप अच्छे से गरम कर लीजिए। उसके बाद गैस को मीडियम फ्लेम में करके पूरी को तलिए। और पूरी का जब भी आटा बनाएं आप, आटा ज़रा सी सख्त बनाइए, सख्त सानिए यार की। तो सानने से क्या होता है, उसका डो जो सख्त होता है ना, तो पूरी में ज़्यादा ऑयल नहीं जाता है, ऑयल बहुत कम लगता है उसमें से। अब ये पूरी में तल ली हूँ, कढ़ाई के किनारे रखते हुए इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है कढ़ाई में चला जाएगा। और दूसरा पूरी भी मैं तलने के लिए दे दी हूँ। देखिए सेम तरीके से पूरी को तल लूँगी, ऐसे हाथों से घुमाती रहूँगी, इससे बहुत अच्छा पूरी बनेगा और ऊपर से ऑयल भी देती रहूँगी। देखिए कितना अच्छा फूल रहा है ना, ऐसे ही आपका पूरी भी बनेगा। आप लोग भी बनाइए, बनाकर खाइए और आपका अनुभव Puspa's Kitchen में शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिए। मेरी वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।